हेलो दोस्तों, नमस्कार। फ्री Stock market classes इस चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में ही बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइमली यहाँ पे मिलता रहे। तो चले दोस्तों, फिलहाल इस पावरफुल वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यस दोस्तों, आज का जो टॉपिक है, यस ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक एंड बहुत सारे लोगों ने कमेंट सेक्शन में रिक्वेस्ट भी किया था कि सर आप पहले ही कैसे बता देते हो कि कौन से शेयर का प्राइस यहाँ पे ऊपर जा सकता है एंड कौन से शेयर का प्राइस यहाँ पे नीचे जा सकता है। ठीक है, आप सभी लोगों को पता है हमारा एक और चैनल है smkc करके, वहाँ पे मैं कुछ स्टॉक आपको बताता हूँ, स्टडी करने के लिए देता हूँ कि देखिए कि यहाँ पे कल के दिन शायद से हमें अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकती है एंड इस स्टॉक में माइट भी हम लोग को गिरावट भी देखने को यहाँ पे मिल सकती है। तो इसी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे चार पॉइंट्स है दोस्तों, वो मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। मतलब ये चार पॉइंट्स को अगर आप स्टडी करोगे, इसको प्रैक्टिस करोगे, ठीक है, तो आप भी शायद से अपनी जो प्रोबेबिलिटी है प्रेडिक्शन का मार्केट के प्रति, उसको आप क्या कर सकते हो, यस यहाँ पे इंप्रूव कर सकते हो। मैं पहले बता दूं, यहाँ पे मैं कोई आपको फॉर्मूला जड़ी बूटी देने वाला हूँ नहीं कि या फिर ऐसी कोई वेबसाइट बताने वाला हूँ नहीं जो कि बहुत ही सीक्रेट है, हिडन है, उसके बाद आप लोगों को मतलब रातों रात पैसों की बारिश हो जाएगी, भूल जाइए, ऐसा कुछ भी होने वाला नहीं है। अगर आप मेहनत करने के लिए रेडी हो, ठीक है, प्रैक्टिकली मतलब बोलते हैं ना दुनिया को देखने की अगर आप कोशिश करते हो तो फिर आप लोगों के लिए शायद से ये वीडियो बहुत काम का यहाँ पे हो सकता है। क्योंकि share market क्या है दोस्तों, अल्टीमेटली आप एक प्रोबेबिलिटी वाला ही तो खेल है कि यहाँ पे हो सकता है नहीं हो सकता। आपका प्रेडिक्शन कभी सही जाता है कभी गलत जाता है। ठीक है, मैं इतना कह सकता हूँ कि अगर आपका जो प्रेडिक्शन है अभी 10 में से मान लीजिए आप सिर्फ 2 से 3 बार ही सही जाते हो कि ऐसा हो सकता है करके इस चीज़ के चलते आप शेयर खरीदते हो, तो देखा गया तो सिर्फ 2-3 बार ही सही जाते हो, 7-8 बार आप गलत जाते हो। हाँ, ये 4 पॉइंट्स को जानने के बाद आपका जो प्रेडिक्शन लेवल है वो 50% 60% तक मतलब इंप्रूव होते हुए आप लोगों को ज़रूर देखने को यहाँ पे मिल सकता है। तो चलिए एक एक पॉइंट को अभी हम लोग यहाँ पे अच्छी तरीके से समझ लेते हैं। तो point number one, point number one अगर देखा गया, आप अगर हमारा दूसरा चैनल फॉलो करते हैं smkc, तो इस पॉइंट को मैं बार बार जिक्र यहाँ पे करता रहता हूँ, बट फिर भी जो बिगिनर है दोस्तों उनको भी हम लोगों को यहाँ पे साथ लेकर चलना है। तो देखिए इंडेक्स लेवल के प्रेडिक्शन की बात करें तो आपको पता ही है nifty 50 कहाँ पे जाएगा। ये अगर आपको थोड़ा बहुत समझना है, जानना है, तो इसके पीछे का लॉजिक बहुत ही सिंपल है, अमेरिकन बाजार, यस डाउ जोन्स इस इंडेक्स को देख लेना। डाउ जोन्स में जिस प्रकार का मूवमेंट देखने को मिल जाता है, ऑलमोस्ट हम लोगों को nifty 50 में नेक्स्ट दिन उसी प्रकार का थोड़ा बहुत परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल जाता है। इसके पीछे का रीज़न भी मैंने आप लोगों को दिखाते हैं। देखिए दोनों चार्ट पैटर्न देखिए कि nifty का भी देखिए एंड डाउ जोन्स का भी देखिए, ऑलमोस्ट आप लोगों को पैटर्न सेम नजर आएगा। ठीक है, देन अगर हम लोग बात करें 6 महीने का चार्ट देखिए, देखिए ऑलमोस्ट पैटर्न सेम है कि ये ऊपर तो ये भी ऊपर। हाँ, ये जो गैप है ये क्या दर्शाता है कि हमारा जो बाज़ार है वो छोटा बाज़ार है, मतलब मिड साइज टाइप की कंपनियां कैसी होती है, यस हमारे बाज़ार में ज़्यादा रिटर्न्स बनेंगे और अमेरिकन बाज़ार में थोड़े से कम रिटर्न्स बनेंगे। ठीक है, ये चीज़ें हम लोग को देखने को मिल जाती है। अगर आप यहाँ पे एक साल का भी डेटा देखोगे या फिर 5 साल का डेटा देखिए, देखिए ऑलमोस्ट आप लोगों को सारी चीज़ें सिमिलर वे से चलती हुई देखने को मिल जाती है। तो इसका अर्थ क्या है कि अगर आप डाउ जोन्स को थोड़ा ट्रैक करोगे तो आपको अंदाज़ा आएगा कि हमारा nifty कल के दिन कहाँ पे जा सकता है, ठीक है। ये एक अंदाज़ा होता है, ये कोई गारंटी वाली स्कीम नहीं, ये एक पॉइंट को आप लोगों ने यहाँ पे समझना है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो एक और इंपॉर्टेंट इंडेक्स, इंडाइसिस कौन सा, नैस्डैक। यस, नैस्डैक की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो ये हमारे हिसाब से मतलब हमारा जो nifty आईटी रहता है, ठीक है, उस इंडेक्स के साथ हम लोगों को इसका अच्छा खासा मैच होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। मतलब जिस प्रकार से डाउ जोन्स और nifty 50 का रिलेशन हम लोग को देखने को मिल जाता है, सिमिलर वे ये नैस्डैक और हमारा nifty आईटी इंडेक्स को अगर आप देखोगे तो ऑलमोस्ट हम लोग को सिमिलर वे पैटर्न देखने को मिलेगा। ये देखिए तीन तीन महीने का चार्ट पैटर्न है देखिए दोनों का, फिर छः महीने का है देखिए, ठीक है, फिर एक साल का देखिए, फिर पाँच साल का देखिए, आपको समझ में आ रहा है। देखिए ऑलमोस्ट सेम है, पैटर्न सेम है, गैप तो यहाँ पे रहेगा ही रहेगा, ठीक है, बट पैटर्न हम लोग को सेम देखने को यहाँ पे मिल जाता है। तो इंडेक्स लेवल पे ये सारी चीज़ें अगर आप लोगों को प्रेडिक्ट करनी है, ठीक है, तो इन स्टॉक्स को एंड इन, इन स्टॉक्स को मतलब इन इंडेक्स को, डाउ जोन्स को एंड नैस्डैक को आप लोगों ने थोड़ा बहुत अच्छी तरीके से ट्रैक करना आप लोगों को यहाँ पे आना चाहिए, ठीक है। ये तो हो गया इंडेक्स लेवल की बात है। अभी हम लोग यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों सेकंड कौन सा है, यस, अभी स्टॉक स्पेसिफिक हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। अभी स्टॉक स्पेसिफिक भी अगर आपको जाना है, देखिए हर एक स्टॉक को आप ऐसा नहीं कर सकते, प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कि मेरा मन हो गया चलो आज एबीसी वाला स्टॉक उठा लेता हूँ, आ, मेरा मन हो गया चलो एक्स वाई जेड वाला स्टॉक उठा लेता हूँ, ऐसा नहीं करना है। आपको क्या करना है, ऐसे स्टॉक्स को ढूंढना है दोस्तों जो कि आप लोगों को मतलब हमारा बाजार क्लोज हो जाने के बाद भी, यस, वो विदेश में अगर किधर ट्रेड करता होगा तो वहाँ से आप लोगों को कोई इंडिकेटर देखने को मिलता होगा, या फिर किसी और अलग-अलग एक्सचेंज के ऊपर अगर वो ट्रेड करता होगा, ऐसे स्टॉक्स को पिक कीजिए। क्योंकि कुछ ट्रेडर ऐसे ही होते हैं दोस्तों, वो क्या करते हैं कि ऐसे स्टॉक्स में स्पेसिफिकली ट्रेडिंग करते हैं जो कि दूसरे एक्सचेंज के ऊपर भी लिस्ट है करके, तो उनको एक अंदाज़ा मिल जाता है कि कल के दिन हमारे बाज़ार में वो स्टॉक कैसा परफॉर्मेंस करेगा। जैसे कि अगर हम लोग अमेरिकन बाज़ार की बात करें तो आपको पता ही है इन्फोसिस का एडीआर, ठीक है, वो भी हम लोग को देखने को मिल जाता है। हमारा इन्फोसिस आप सभी लोगों को पता ही है, वो भी है। एंड देखिए ये दोनों बिल्कुल सेम चलते हैं, कोई फ़र्क नहीं इनका। अगर आप छः महीने का डेटा देखिए दोनों तेरह तेरह परसेंट है, चार्ट पैटर्न देखिए दोनों का बिल्कुल सेम है, एक साल का परफॉर्मेंस देखिए, पाँच साल का देखिए, क्योंकि ये दोनों एक ही शेयर है, ठीक है। सो अगर किसी को इन्फोसिस को जानना है तो इन्फोसिस को एडीआर को ट्रैक करे, ठीक है। ये पॉइंट मैं ऑलरेडी बहुत बार मेरे smkc जो दूसरा चैनल है उसमें सिखा चुका हूँ। सिमिलर वे विप्रो को भी आप ट्रैक कर सकते हो अमेरिकन बाजार में, विप्रो का एडीआर है। ये सारी चीज़ें रुपीज़ नहीं है दोस्तों, यूएस डॉलर में लिखी हुई है, राइट। तो विप्रो लिमिटेड को अभी आप यहाँ पे देख सकते हो, इनका भी चार्ट पैटर्न देखिए, पाँच साल का रख लो आपके सामने, तो देखिए ऑलमोस्ट आपको सेम दिख रहा है कि नहीं। सो, बताने का मकसद क्या है कि इन चीज़ों को अगर आप अमेरिकन बाजार में चेक करोगे तो नेक्स्ट दिन हमारे बाजार में क्या होगा इसका एक अनुमान आ जाता है। देन अगर हम लोग बात करें डॉक्टर रेड्डीज, ये भी कंपनी हमारे बाजार में है कि नहीं, एनएससी पे आप चेक कर सकते हो यहाँ पे, तो ये भी हम लोग को न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में इसका भी एडीआर देखने को मिल जाता है, ये भी आप चेक कर लो, सिक्सटी फोर डॉलर का ये देखने को मिल रहा है। इनका भी चार्ट पैटर्न देख लेना, देखिए बिल्कुल सेम चल रहा है, आपको समझ में नहीं आएगा कि कौन सा चार्ट पैटर्न है हमारा और कौन सा उनका है, ठीक है। तो आप डॉक्टर रेड्डीज अमेरिका में भी चेक करते रहिए, फिर इंडियन मार्केट में चेक कर लेना, आपको ऑलमोस्ट सिमिलरिटीज़ देखने को मिल जाएगी। Then H D F C bank की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी लोगों को पता ही है।
अमेरिका में भी इसका जो एडीआर है वो ट्रेड करता है एचडीबी की बात करें तो। तो इन सभी को हम लोगों को क्या करना है, ट्रैक करना होता है। अगर हम आईसीआईसीआई बैंक की बात करें तो देखिए आईसीआईसीआई बैंक का भी यूएस में आप लोगों को ये एडीआर देखने को मिल जाएगा। सो, इन सभी चीज़ों को आप जितना स्टडी करोगे आपको एक अनुमान मिल जाएगा। इन देखिए आईसीआईसीआई बैंक के तो आज के दिन की बात करें, आज के दिन, आज के मतलब हाँ ठीक है, आज ही का दिन आप यहाँ पे वीडियो देखोगे, ठीक है, तो इसके नंबर्स भी है, ठीक है। तो अभी सैटरडे के दिन अमेरिकन बाजार भी क्लोज होता है, तो मंडे के दिन क्या होगा पता है? हाँ, ये जो एडीआर वाले रहेंगे ना अमेरिकन बाजार वाले, वो हमारे आईसीआईसीआई बैंक इंडिया में कैसा ओपन होता है ना उसको चेक करेंगे, ठीक है। तो इससे उनको एक प्रेडिक्शन मिलता है कि नंबर के प्रति क्या रिएक्शन है करके। सो ये चीज़ें हम लोग को समझ में यहाँ पे आ जाती है। और ऐसी लिस्ट निकाली जाए ना दोस्तों तो बहुत सारे स्टॉक्स की लिस्ट है। जैसे कि अगर आपको स्टडी करना है अभी विदेश में कौन कौन सी कंपनीज है, जैसे कि अगर हम लोग बात करें हमारे मार्केट में कोलगेट है, कोलपाल, कोलपाल की बात करें तो, तो विदेश में अगर आप जाओगे तो वहाँ पे आप लोगों को ये कंपनी मिलेगी। न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में देखिए कोलगेट करके मिलेगा, डॉलर टर्म में यहाँ पे काम कर रहा है। देन नेस्ले जैसी कंपनी आप लोगों को मिलेगी, इंडियन मार्केट में भी है कि नहीं नेस्ले, ये आप लोगों को दूसरे एक्सचेंज में देखने को मिल जाएगा। देन अगर हम लोग फाइजर की बात करें, हमारे बाजार में भी फाइजर है जो कि ओरिजिनली देखा गया तो विदेश की कंपनी है, तो ये न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में भी ये ट्रेड करते हुए देखने को मिलता है। इसका अर्थ क्या है दोस्तों, इन स्टॉक्स में जो मूवमेंट हम लोग को देखने को मिल जाती है, कभी-कभी हम लोग देखते हैं कि अमेरिकन बाजार चल रहा है, दस बजे खबर आई, कुछ तो एक्विजिशन हुआ, स्टॉक फटाक से पाँच दस परसेंट भागा। सो हम लोग बता देते हैं कि देखिए नेक्स्ट दिन हमारे भारत में फाइजर वाली जो कंपनी है वो ज़बरदस्त धमाका करेगी करके, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी हम लोग को अमेरिकन बाजार से संकेत मिल गए। एंड सेम उल्टा भी होता है कि जोर-, जोरदार क्रैश हुआ तो, जो कि मैंने कल, कल के दिन, कल परसों के दिन कौन से स्टॉक बताए थे आपको, इन्फोसिस, विप्रो बताया था, आईटी सेक्टर बताया था, बताया था कि नहीं कि पूरा क्रैश हुआ, क्यों? क्योंकि अमेरिकन बाजार में वो तेज़ तेज़ हो चुके थे, राइट। तो ये सारी चीज़ें ट्रैक करने के लिए इन स्टॉक के ऊपर फोकस रखिए। पीएनजी के ऊपर आप फोकस रख सकते हैं, इसके भी स्टॉक हमारे बाजार में लिस्टेड है। देन आप चाहो तो सुमितोमो केमिकल, इस कंपनी को स्टडी कर सकते हो, ये विदेश की कंपनी है दोस्तों, आप चेक कर सकते हैं, यहाँ पे जापानीज कंपनी है बट हमारे बाजार में भी है। सो इस इंडेक्स को स्टडी करना है। यूनिलीवर की बात करें, हिंदुस्तान यूनिलीवर हमारे इसमें भी है कि नहीं? सो यूनिलीवर तो आप लोगों को तीन एक्सचेंज में देखने को मिल जाएगा। तो देखिए न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में है ही है, ठीक है, उसी के साथ साथ आप लंदन में भी देख सकते हो, वहाँ पे भी ट्रेड करता है। एंड उसी के साथ साथ अगर हम एम्स्टर्डम की बात करें तो वहाँ पे भी आपको यूनिलीवर देखने को मिल जाएगा। सो, बताने का मकसद क्या है कि इनके ऊपर अगर आपका फोकस रहेगा तो आपको एक अंदाजा आएगा कि हमारे बाजार में क्या चलता है। अभी मारुति सुजुकी हमारे मार्केट में है कि नहीं, तो सुजुकी मोटर आपको पता ही है, जापानीज कंपनी है, तो वहाँ पे कोई खबर आती है इससे रिलेटेड तो एक आपको अनुमान देखने को मिल जाएगा। सो ये पूरा खेल हम लोग को समझ में यहाँ पे आ जाता है। आई होप ये ऐसी लिस्ट निकाली जाए तो बहुत लंबी लिस्ट यहाँ पे निकल कर आ जाती है। अभी आ जाते हैं दोस्तों तीसरे इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर, बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा दोस्तों कि अगर आपने अभी तक डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है मुझे प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे lectures मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे ताकि आप शेयर बाजार को बिल्कुल आसान भाषा से सीख सको।
तो ठीक है दोस्तों, यहाँ पे अभी हम लोग पॉइंट नंबर थ्री के साथ चीज़ों को कंटिन्यू कर लेते हैं, ठीक है। एंड अभी तक अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप चाहो तो इस वीडियो को लाइक करके मेरा मोटिवेशन भी बढ़ा सकते हो। तो दोस्तों पॉइंट नंबर थ्री ये थोड़ा सा मतलब बोलते हैं ना, इसमें आप लोगों को ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। मेहनत करनी पड़ेगी मतलब मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें बताना चाहूँगा। देखिए ये चीज़ है दोस्तों, खास करके ना जब कंपनी के रिजल्ट्स आते हैं ना उस वक्त हम लोग को ये चीज़ें देखने को मिल जाती हैं। एंड अभी फिलहाल रिजल्ट का ही सीज़न चल रहा है, तो आप चाहो तो इस चीज़ को थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करके भी देख लेना, ठीक है। सो यहाँ पे आप सब लोगों को पता है, देखिए कोई भी कंपनी रिजल्ट पेश करेगी, ठीक है, तो कैसे होता है, उसके कुछ पैरामीटर्स होते हैं। जैसे कि एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर होता है वो इन रिजल्ट को स्टडी करेगा, प्लस कुछ शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर होते हैं वो भी इनको स्टडी करेंगे, ठीक है। इन्वेस्टर नहीं बोलना चाहिए, ट्रेडर भी आप चाहो तो बोल सकते हो। एंड प्लस कभी-कभी कंपनी ना कुछ कॉर्पोरेट एक्शंस भी यहाँ पे देती है। तो क्या होता है दोस्तों कि जब भी किसी कंपनी के नंबर आते हैं, एंड नंबर कब, मार्केट क्लोज हो जाने के बाद, साढ़े तीन बजने के बाद जब आ जाते हैं, ठीक है, ध्यान से सुन लेना तभी समझ में आएगा, ठीक है। सो नंबर साढ़े तीन बजने के बाद अगर आ जाते हैं तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर क्या करते हैं, वो चेक करते हैं, देखिए कंपनी में कुछ इशू हुआ है क्या, कुछ गड़बड़ हुई है क्या, ठीक है, कुछ ऑडिटर ने कुछ बोला है क्या, कुछ नहीं है ना, बाकी देखा गया नॉर्मल है ना, तो लॉन्ग टर्म वाले अपनी पोजीशन को कंटिन्यू कर लेते हैं। उनसे जो क्वार्टरली नंबर्स बार बार आते रहते हैं उसके चलते वो पोजीशंस को अपने ख़राब नहीं करते, ठीक है। सिर्फ इतना ही देखते हैं, कुछ एबनॉर्मल एक्टिविटी नहीं है ना, दैट्स इट, तो कंटिन्यू करो। देन दोस्तों आ जाते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़, शॉर्ट टर्म वाले। शॉर्ट टर्म वाले क्या करते हैं, यस, कंपनी के नंबर के ऊपर दाव लगाते हैं। कंपनी सौ करोड़ कमाएगी क्या, कि उससे ज़्यादा कमाएगी, उससे ज़्यादा कमाएगी तो बाय करके चलना चाहिए क्योंकि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया करके। सौ करोड़ कमाएगी कि उससे कम कमाएगी, तो जिस प्रकार से नंबर आते हैं ना, ये अपने पोजीशंस को प्लस माइनस यहाँ पे करते हैं और दाव लगाते हैं। तो मान लीजिए दोस्तों शॉर्ट टर्म वालों का जो अनुमान है उससे कंपनी ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया एंड उसी के साथ साथ कंपनी ने बहुत बड़ा कोई कॉर्पोरेट एक्शन भी दिया है, कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट भी दिया है। इस प्रकार के जो जब ट्रायंगुलर सीरीज हम लोग को देखने को मिल जाती है, ठीक है, ये आ, मतलब कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है, तो वो स्टॉक हम कह सकते हैं दोस्तों नेक्स्ट दिन ज़बरदस्त बाइंग के लिए बन जाता है, क्योंकि लॉन्ग टर्म वाले तो पोजीशन निकालेंगे नहीं, होल्ड करेंगे। शॉर्ट टर्म वाले वहाँ पे और बाइंग करके स्टॉक को भगाएंगे, और अगर कोई और ज़बरदस्त कॉर्पोरेट एक्शन हुआ है तो इसके चलते और भी भीड़ आ जाती है। सो इसका मैं एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल हाल ही में जो हुआ है वो मैं आपके सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा, ठीक है। तो इस मतलब रिकमेंडेशन नहीं है, ये एग्जाम्पल है, आपको पता होना चाहिए। तो हाल ही में एक कंपनी है दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है, जिसका नाम है इंडिया मार्ट, ठीक है। तो इंडिया मार्ट ने भी अपने नंबर दिए थे और ये दोस्तों ये एक्सपेक्टेड नंबर थे। एक्सपेक्टेड नंबर में क्या बोला गया था कि इनका रेवेन्यू 277 करोड़ यहाँ पे आना चाहिए करके, एस्टिमेट से देखिए अंदाज़ा है करके। ये शॉर्ट टर्म वाले, देखिए लॉन्ग टर्म वालों के हिसाब से ओके ओके परफॉर्मेंस है, उन्होंने अपनी पोजीशन को कंटिन्यू किया। शॉर्ट टर्म वाले यहाँ पे क्या बोल रहे थे कि रेवेन्यू 277 का है, तो एक बार हम लोगों ने चेक किया तो रेवेन्यू आप चेक कर सकते हैं 282, देखने को मिल रहा है, मतलब ज़्यादा ही देखने को मिल रहा है, ठीक है, रेवेन्यू के चलते एक चीज़ें ओके बोल सकते हैं। देन अगर हम लोग बात करें प्रॉफिटेबिलिटी, इकहत्तर करोड़ के आसपास प्रॉफिटेबिलिटी होनी चाहिए, बट हकीकत में प्रॉफिट कितना आया, 83 करोड़ आया। मतलब हम कह सकते हैं रेवेन्यू भी कमाल का, प्रॉफिटेबिलिटी भी कमाल का। एंड उसी के साथ साथ कंपनी ने क्या अनाउंस कर दिया, बायबैक भी अनाउंस कर दिया। एंड वो भी कौन सा, टेंडर रूट वाला बायबैक 4000 का, जो मैंने वीडियो बना के आपको बताया था कि यस 38% प्रीमियम भी है, मतलब लॉन्ग टर्म वाले भी ऑलरेडी खुश थे, वो भी कंटिन्यू यहाँ पे रहेंगे। शॉर्ट टर्म वालों के लिए भी यहाँ पे ज़बरदस्त अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला रेवेन्यू टर्म में भी एंड प्रॉफिट टर्म में भी। एंड उसी के साथ साथ जो कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट था, एक्शन भी था, वो भी धमाकेदार, मतलब यहाँ पे कोई प्रेशर का कोई सीन बनता ही नहीं था। एंड इसी चीज़ के चलते आप देख सकते हैं इंडिया मार्ट में हम लोग को फ्राइडे के दिन ज़बरदस्त आठ सवा आठ परसेंट की दमदार तेज़ी देखने को यहाँ पे मिली थी। सो दोस्तों इस प्रकार के सिनेरियो आप लोगों को रिजल्ट के दिन बहुत सारे देखने को मिल सकते हैं, सो इनको स्टडी कर लेना। तो जो लोग पूछते थे ना सर आपने कैसे पहले ही बता दिया, तो इसके पीछे का रीज़न एंड लॉजिक यही था। अगर आप देखो बहुत ध्यान से सुन रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ, अगर आप कल के दिन, कल का दिन मतलब यस्टरडे की मैं बात कर रहा हूँ, 21 जुलाई की बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो कल के दिन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, तो कुछ ऐसी कंपनीज है दोस्तों जिनमें सेम इंडिया मार्ट जैसा हम लोग को सिनेरियो बनते हुए देखने को मिल रहा है। ट्रैक कर लो उनको, ठीक है, मेहनत का काम है, जैसे मैंने आप लोगों को बोला ना, खुद से ट्राई करके देख लेना, ये कोई रिकमेंडेशन नहीं, बट येस इनको अगर आप चेक करोगे तो आपको समझ में आएगा कि क्यों स्टॉक ऊपर जाता है और क्यों स्टॉक नीचे आता है, ठीक है। थोड़ा बहुत मतलब जितना ये प्रैक्टिस करोगे ना, ये मेहनत जितना करेंगे ना, उन, उन लोगों के लिए सबसे बढ़िया वाला पैटर्न यहाँ पे बनते हुए देखने को मिल जाएगा। सो ज़रूर इस चीज़ों को स्टडी आप चाहो तो कर सकते हो। देन दोस्तों यहाँ पे आ जाते हैं फोर्थ पॉइंट के ऊपर, जहाँ से हम लोग को एक और चीज़ समझ में आ जाती है कि कैसे स्टॉक ऊपर या फिर नीचे यहाँ पे जा सकता है करके। तो दोस्तों येस, कुछ ब्रेकिंग न्यूज़। ब्रेकिंग न्यूज़ मतलब आप सभी लोगों को जैसे मैंने बार बार कहा है कि कोई भी खबर आती है उसको बस पढ़ो मत, बिटवीन द लाइंस आपको पढ़ना यहाँ पे आना चाहिए। मतलब चलो मैं आपको यहाँ पे इसी चीज़ से रिलेटेड एक और एग्जांपल यहाँ पे दे देता हूँ। अभी फ़िलहाल की अगर हम लोग सिचुएशन की बात करें तो कौन सा सेक्टर एकदम पावरफुली चल रहा है, तो डिफेंस सेक्टर। फिलहाल जब भी मैं वीडियो बना रहा हूँ, ऑब्वियसली अगर आप इस वीडियो को 2-3 साल के बाद देखोगे सिचुएशन बदल चुकी होगी, बट फिलहाल जो मैं वीडियो बना रहा हूँ डिफेंस सेक्टर एकदम ज़बरदस्त तरीके से चलते हुए देखने को मिल रहा है। एंड इसी से रिलेटेड मैंने कुछ स्टॉक्स भी आप लोगों को बताए थे, इनको स्टडी कीजिए, अच्छा खासा परफॉर्मेंस हो सकता है। क्यों? क्योंकि जैसे आपको पता है कि बहुत सारी खबरें आती हैं। अभी माझगांव डॉक शिप बिल्डर्स कितने पे देखने को मिल रहा है, 1860 के आसपास देखने को मिल रहा है, ठीक है। एंड इससे रिलेटेड आप सभी लोगों को मैंने पहले ही बताया था कि एक बहुत बड़ी खबर सामने यहाँ पे आ सकती है। कौन सी वाली खबर? यस, इनको सबमरीन से रिलेटेड ऑर्डर मिल सकता है। And prime minister Narendra Modi ji क्या करेंगे, फ्रांस के दौरे के ऊपर जाएंगे, तभी हम लोग को इससे रिलेटेड फाइनल कंफर्मेशन भी आते हुए देखने को मिलेगा। आज ये स्टॉक कितने पे? 1860। आपको देखना है वो मेरा पुराना वीडियो, मैं उसका लिंक ऊपर आई बटन पे देता हूँ, जस्ट जाके उस वीडियो में माझगांव डॉक से रिलेटेड मैंने क्या बातें बोली थी, कौन सी खबरें आपके सामने रखी थी और तब माझगांव डॉक शिप बिल्डर ये स्टॉक कितने प्राइस पे चल रहा था वो देख लेना, लिंक ऊपर आई बटन पे है, ठीक है। अगर आप उस वीडियो को देख भी लेते हो तो उस वीडियो के कमेंट में थोड़ा सा मतलब कुछ लिख भी देना, मतलब मुझे समझ में आएगा कि कितने लोग सीरियसली इन चीज़ों को फॉलो भी करते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे मैंने आप लोगों को कहा था कि यस, इस प्रकार की घटनाएँ हम लोग को होते हुए देखने को मिलेगी। एंड बाद में आपने देखा था कि ये खबर सामने भी आ गई कि माझगांव डॉक शिप बिल्डर्स को क्या मिल गया, यस स्कॉर्पियन जो सबमरीन्स रहती, तीन स्कॉर्पियन सबमरीन्स वो यहाँ पे बनाने से रिलेटेड, कंस्ट्रक्ट करने से रिलेटेड इंडियन नेवी से हरी झंडी मिल गई। मतलब कॉन्ट्रैक्ट मिला करके तो करोड़ों के कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। तो ये चीज़ हम लोग को देखने को मिली। तो ये पहले कैसे पता चला दोस्तों? तो मैं बार बार कहता हूँ कि ये खबरें पहले ही आ जाती है। हम लोग क्या बोलते हैं, अरे ठीक है आ गई खबर कि ऐसा हो सकता है करके रिपोर्ट के जरिए हम लोग सिर्फ पढ़ते हैं और छोड़ देते, बट नहीं, बिटवीन द लाइन्स इन चीज़ों को समझने की कोशिश कीजिए, तभी जाके आप इन चीज़ों को पकड़ पाओगे। एंड इसलिए आज आप देख सकते हैं दोस्तों, ये स्टॉक पाँच दिन की बात करें नौ परसेंट, एक महीने की बात करें तो इक्यावन परसेंट, छः महीने में वन फोर्टी परसेंट, साल भर की बात करें तो फाइव सेवेंटी सिक्स परसेंट लगातार भागते हुए देखने को मिल रहा है। सेम इसी से रिलेटेड एक और स्टॉक मैंने बताया था, कौन सा, एच एल। एच एल में भी इस प्रकार की घटनाएं हो सकती है करके, ठीक है। मतलब न्यूज़ पढ़कर हम लोगों ने क्या बताया था कि सरकार डिफेंस से रिलेटेड बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो रही है, तो इनको मल्टीपल ऑर्डर्स यहाँ पे मिल सकते हैं। एंड फिलहाल आप देख सकते हैं स्टॉक पाँच साल में कितना भागा है, थ्री एटी एट परसेंट। सो इससे रिलेटेड ये भी आज कोई पहली बार मैंने बता रहा हूँ, इससे रिलेटेड भी आपको पुराना ओल्ड वीडियो देखना है, ठीक है। मैं इसका भी लिंक आपको ऊपर आई बटन पे लगा देता हूँ, जाकर चेक कर लेना। ये सारी चीज़ें दोस्तों क्या बताती है कि अगर आप कोई भी न्यूज़ पढ़ते हो ना, हाँ, उसके बीच का आपको हिडन जो लिखा हुआ होता है, ठीक है, वो समझना आप लोगों को यहाँ पे आना चाहिए। अभी हाल ही में मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि अर्जेंटीना से रिलेटेड इनकी डील हो सकती है करके, बार बार वो इंटरेस्ट दिखा रहे हैं और बाद में हम लोगों ने देखा भी था कि उन्होंने एल ओ आई क्या कर दिया, यहाँ पे साइन भी कर दिया करके, ठीक है, हेलीकॉप्टर से रिलेटेड है, ठीक है। अभी अर्जेंटीना से डिफेंस मिनिस्टर अभी इंडिया दौरा के ऊपर आ रहे हैं, तो ऑब्वियसली टाइम पास करने के लिए तो नहीं आएंगे, कुछ ना कुछ डिफेंस से रिलेटेड ही डील होगी। एंड क्लोज डील कौन सी थी, एच एल से रिलेटेड ही थी। तो ये सारी चीज़ें हमें पहले से ही कैसे पता होती है कि इन सेक्टर से रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। ऐसा नहीं होता कि कोई तो आप चमत्कारी बटन दबाओगे और सामने आपकी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, नहीं, आपको कोई तो पर्टिकुलर सेक्टर के बारे में अच्छा खासा इन्फॉर्मेशन होता है। जैसे कि बहुत सारे लोग ऐसे कमेंट सेक्शन में भी लिखते हैं, सर मैं इस आईटी कंपनी में काम करता हूँ, मुझे आईटी से रिलेटेड बहुत अच्छा नॉलेज है, ठीक है, और मुझे पता है कि इस कंपनी को ये ऑर्डर्स भी यहाँ पे मिल सकते करके, और वो पोजीशंस भी बना लेते हैं और अच्छा खासा पैसा भी छाप लेते हैं। तो ये चीज़ें दोस्तों, ये मेहनत वाली चीज़ें हैं, इसमें कोई शॉर्टकट नहीं है। तो ये जितना आप ट्राई करोगे ना, उस हिसाब से आप इन चीज़ों को प्रेडिक्ट अच्छी तरीके से कर पाओगे। एंड बाद में आप देख सकते हो अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल रही कि नहीं। अभी भी एक और कौन सी खबर पेंडिंग है, तेजस फाइटर जेट से रिलेटेड। अभी वो मिलेगा नहीं मिलेगा वो तो बात की बात है, बट अगर मिल गया तो वापस स्टॉक रॉकेट की तरह यहाँ पे भाग सकता है। तो इस प्रकार की चीज़ें हम लोग को पहले से देखने को यहाँ पे मिल जाती है, ताकि उस प्रकार की स्टॉक्स के ऊपर भी आप लोगों का अच्छा खासा फोकस यहाँ पे रहना चाहिए। तो दोस्तों इन चार चीज़ों के ऊपर आप जितना अपनी मेहनत बढ़ाते जाओगे बढ़ाते जाओगे and over the period of time आप चेक कर लेना, आपकी जो प्रोबेबिलिटी है, आपका जो अंदाज़ा लगाने का जो क्षमता है और जो रिजल्ट है उसका जो परसेंटेज देखिए कितना इंप्रूव होते हुए आप लोगों को देखने को यहाँ पे मिल सकता है। कोई रातों रात नहीं होगा, ठीक है, फ्रस्ट्रेशन भी होगा कि सही नहीं जा रहे करके, बट अगर आपने मैदान नहीं छोड़ा, ठीक है, share market में वही होता है दोस्तों, जो टिक जाता है ना वो पैसा छाप लेता है, और जो सरेंडर कर देता है, मैदान छोड़ देता है, वो बाद में ज़रूर आता है, बट उसको पछतावा होता है, अरे मैंने क्यों छोड़ा करके। सो इसलिए मैं बार बार आप लोगों को कह रहा हूँ कि इन चीज़ों को ट्राई करके देख लेना और चेक कर लेना कि आने वाले समय में आपको कैसे कमाल के रिजल्ट्स यहाँ पे मिल जाते हैं करके। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, कुछ नई चीज़ें सीखने को मिली होगी, तो आप चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी यहाँ पे कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।